साहो के मेकर्स दो अगस्त को यानि कि आज के दिन हमें एक स्पेशल तोहफा देने वाले थे एक रोमैंटिक तोहफा देने वाले थे और वो था सौंग इन्नी सोनी आपको बदाना चाहता हूं कि इंटरनेट पर सौंग ने दस्तक दे दी है नमस्कार मैं हूँ राहू भोट स्वागत है आप सभी का आपके फेवरिट चैनल में दोस्तो साहो फिल्म में कैसी फिल्म है जो कि स्रिफोर सिफ एक्शन त्रिलर फिल्म नहीं है साती सात एक रोमैंटिक सागा भी होने वाली है अगर बात करें इसमें तो हमारे बाहु बली यानि की प्रभास रोमैंस करते हुए नजर आएंगे दोस्तो बॉलिवूड की स्त्री से यानि की श्रद्धा कपूर से श्रद्धा कपूर और साहो यानि की प्रभास श्रद्धा कपूर और प्रभास दोनु ही दोस्तों बहुत ही बहतरीन कास्ट लग रहे हैं फिल्म में अगर बात की जाए इनके रोमेंटिक एंगल की तो इन्नी सोनी में इनके इस खुबसूरत अंदाज को हम देख सकते हैं बदाना चाहता हूँ जब प्रभास कोट पेंट टाइप पहन कराते हैं तो वो बहुत ज़्यादा हैं और शद्धा कपूर मॉडर्ण ड्रेस में बहुत ही ज़्यादा ब्यूटिफुल लग वी है और उपर से प्लस पॉइंट है इस गाने में लोकेशन जिस तरीके से एक्सॉर्टिक लोकेशन का इस्तमाल किया गया है ये सौंग को और भी जादा वीजुली अपीलिंग बनाता है हाँ म्यूजिक की अगर मैं बात करो तो गुरू रांधवा सुर से सुर मिलाते में नज़राएंगे तुलसी कुमार के साथ बात की जाए अगर सौंग की की ये कंट प्रिय है या नहीं तो जब आप इस सौंग को बार बार लूप में सुनेंगे तब ये सौंग आपके दिल में आपके जहन में चड़ता हुआ नज़राएगा एक बार अगर आप song को सुनेंगे तो वो आपके दिल में उतना impact नहीं कर पाएगा लेकिन yes, visually अगर आप बात करेंगे song की तो visually आपको बहुत ज़दा impactful लगेगा जिस तरीके से foreign location दिखाये गई है, बरफीले, पहार दिखाये गए है, वो एक लंबा सा bridge दिखाये गया है और last में जिस तरीके से एक modern era दिखाये गया है तो definitely वो तो दर्शुकों का दिल जीत के ही ले जाता है मैं कहना चाहूँगा कि जब हम बड़े पर ये song को देखेंगे तो definitely हम लोग खुशी से जुग उटेंगे और इस song में अगर chemistry की बात करें तो शद्धा कपूर और प्रभाज दोनों ही एक number लग रहे है सौंग को देना चाहूँगा thumbs up कहना चाहूँगा कि आप बार बार अगर सुनेंगे तो definitely आपके कानों को ये soothing effect देगा ही देगा लेकिन अभी के लिए अगर बात की जाए तो visually देखने में इस song best लगता है आपको क्या है कहना comment section में जरूर बताईएगा बने रही है चैनल के साथ और इसी तरीके के interesting reviews मैं लाओंगा राहूल भोज आप लोगों के लिए आपके favorite चैनल में और साहो से जुड़ी हुए बातों के लिए भी चैनल के साथ बने रही हैगा